Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम बात करेंगे जीके के मिसलेनियस क्वेश्चंस की, यानी कि हम यहाँ पर जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो हमारे डिफरेंट एस्पेक्ट, फैक्ट्स, फिगर्स से होंगे। कुछ आपको जीके के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, वो सॉरी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी मिलेंगे। तो स्टार्ट करते वीडियो को। आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। देखिए यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है डब्ल्यू टी ओ बेसिकली प्रमोट्स। अब देखिए मैं इंग्लिश में क्वेश्चन है क्योंकि बहुत टाइम से मैं हिंदी में करा रही हूँ, तो आज मैंने इंग्लिश में प्रोवाइड किए हैं, लेकिन मैं इंग्लिश में वो हिंदी में एक्सप्लेन करूँगी तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। डब्ल्यू टी ओ जिसको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन भी बोलते हैं, वो क्या चीज़ प्रमोट करती है या हम ये कह सकते हैं किस लिए काम करती है? फाइनेंशियल सपोर्ट के लिए, ग्लोबल पीस के लिए, यूनिलेटरल ट्रेड के लिए या फिर मल्टीलेटरल ट्रेड के लिए, बताइए। देखिए यहाँ पर हम बात करें डब्ल्यूटीओ फाइनेंशियल सपोर्ट तो देती है, ग्लोबल पीस भी इससे होती है, लेकिन मेन चीज़ जो ये प्रमोट करती है वो है हमारा मल्टीलेटरल ट्रेड। मल्टीलेटरल ट्रेड का मतलब होता है कोई भी कंट्री किसी के भी साथ ट्रेड कर सकती है, एक से ज़्यादा कंट्री के साथ एक बार में ट्रेड कर सकती है। यानी कि कोई particular for example India India किसी भी अदर कंट्री जैसे चाइना के साथ ट्रेड कर रही है, उसके साथ साथ वो म्यांमार के साथ ट्रेड कर रही है, यूएसए के साथ ट्रेड कर रही है, किस मतलब कोई भी कंट्री एक से ज़्यादा टाइम एक से ज़्यादा बार किसी के भी संग ट्रेड कर सकती है। ऐसा नहीं है कि वन टू वन ट्रेड चल रहा है, सिर्फ वो दूसरी कंट्री से कर रही है तो दूसरी कंट्री उसके साथ करेगी, ऐसा नहीं है। कोई भी कंट्री किसी के साथ ट्रेड कर सकती है, तो उस चीज़ को सपोर्ट करना इसका काम होता है, प्रमोट करना इसका काम होता है। इसलिए यहाँ पर मल्टीलेटरल ट्रेड इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है TRIPS and TRIMS are the terms related to, यानी कि आपने पढ़ा होगा ट्रिप्स और ट्रिम्स ये हमारा किससे रिलेटेड है? आईएमएफ, डब्ल्यूटीओ, आईबीआरडी या आईडीए। देखिए ट्रिप्स होता है trade related intellectual property rights. TRIMS बताइए क्या होता है, जल्दी बताइए इसका आंसर। ट्रिप्स और ट्रिम्स जो होते हैं ये हमारा पार्ट है डब्ल्यूटीओ का, ठीक है। नेक्स्ट है where is the National Academy of Agricultural Research Management located? Dehradun, Hyderabad, New Delhi या फिर ईटानगर, बताइए आंसर।
National Academy of Agriculture Research and Management जो है ये, ये हमारी हैदराबाद में लोकेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट है what is the animal symbol of World Wildlife Fund? बताइए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का सेम एनिमल सिंबल क्या है? डॉल्फिन है, कंगारू है, टाइगर है, जायंट पांडा है, बताइए। तो ये है टाइगर, ठीक है, टाइगर है इसका एनिमल सिंबल। नेक्स्ट है which one of the following countries is not a member of the SAARC? Bangladesh, Maldives, Bhutan या फिर म्यांमार। देखिए बांग्लादेश, भूटान, मालदीव ये सब इसकी मेंबर हैं, लेकिन म्यांमार नहीं है, ठीक है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, आईएमएफ की कैपिटल हमारी किसकी कंट्रीब्यूशन से बनी है? Credit, deficit financing, member nations या फिर बोरोइंग्स। देखिए आईएमएफ की जो भी कैपिटल है वो हमारी जो भी इसकी मेंबर कंट्रीज हैं उनके कंट्रीब्यूशन से बनी है, यानी कि कोई भी कंट्री कितना कंट्रीब्यूट कर रही है वो सारा कंट्रीब्यूशन के बेसिस पर ही आईएमएफ, आईएमएफ की जो कैपिटल है वो बिल्डअप होती है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। उसी के अकॉर्डिंग फिर इनको, अ, फैसिलिटीज दी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हु वाज दी, और अगर कोई भी कंट्री आईएमएफ पर इतना ज़्यादा वो खर्चा नहीं करे क्योंकि वो खुद ही हेल्प लेने आई है कम और वो इतना, अ, इन्वेस्ट नहीं कर पा रही है, तब भी आईएमएफ उनको पूरी पूरी जो भी ज़रूरत होती है उस तरह की उनको हेल्प करने की कोशिश करता है, उनको लोन प्रोवाइड करता है, ठीक है। आईएमएफ किस तरह का लोन प्रोवाइड करता है? ये मीडियम और शॉर्ट टर्म लोन प्रोवाइड करता है, ठीक है। जबकि हमारा वर्ल्ड बैंक जो है वो लॉन्ग टर्म लोन प्रोवाइड करता है, ये याद रखना। नेक्स्ट है who was the only Indian to be elected as president of the United Nations General Assembly? बताइए। विजय लक्ष्मी पंडित, वी के कृष्णन मेनन, जवाहरलाल नेहरू या फिर none of the above. United Nation General Assembly में एज अ प्रेसिडेंट वो कौन थे जो इलेक्ट हुए थे? ए हो जाएगा विजय लक्ष्मी पंडित, ठीक है। नेक्स्ट है the National Chemical Laboratory India is located in Mumbai, Bengaluru, Hyderabad या फिर पुणे। बताइए नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ एस्टेब्लिश हुई? कहाँ हुई? पुणे में। ओके, नेक्स्ट आइए, the National School of Drama is situated in which of the following cities? Mumbai, New Delhi, Bhopal या कोलकाता? क्या लगता है आपको?
देखिए मुंबई, ये ड्रामा है तो फिल्म सिटी मुंबई है, ये सोच कर टिक मत कर देना, ध्यान से इसका आंसर करो। इसका आंसर हो जाएगा बी, न्यू दिल्ली। ठीक है, न्यू दिल्ली में ये सिचुएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the among the following is not a millennium development goal. जो हमारे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल हैं यूनाइटेड नेशंस के, वो इसमें से कौन सा नहीं है? Eradicate extreme poverty, reduce birth rate and death rate, improve maternal health या फिर प्रमोट जेंडर इक्वालिटी। बताइए क्या हो जाएगा? देखिए ये वाला आंसर इसका गलत है, reduce birth rate and death rate, इसको रिड्यूस करना इसका गोल नहीं है। ठीक है, जबकि पॉवर्टी को रिमूव करना या उसको कम करना इसका काम है। मैटरनल हेल्थ जो होती है आफ्टर प्रेगनेंसी, उस पर लोग ज़्यादा ध्यान देते हैं, उसके बारे में बात की गई है। और प्रमोट जेंडर इक्वालिटी पे इन्होंने बात करी है कि जो हमारा गर्ल्स का रेशियो है अगेंस्ट बॉयज़ वो इक्वल रहे, ऐसा ना हो, क्योंकि बहुत कोशिश कर रहे हैं ये लोग कि वो यहाँ पर उनमें ज़्यादा डिफरेंस ना हो, ठीक है, इक्वल हो, ज़्यादा डिफरेंस ना हो। तो उसके बारे में ये लोग बात करते हैं कि जेंडर इक्वालिटी यहाँ बनी रहे, उन लोगों को एक जैसे राइट्स मिलें, गर्ल्स को यहाँ पे किसी भी तरह का एक्सप्लॉइट ना किया जाए, फिर चाहे वो उसकी एजुकेशन से रिलेटेड हो, उसके खुद के राइट्स से रिलेटेड हो, ठीक है, उसके बारे में यहाँ पे मिलेनियम डेवलपमेंट गोल में बात की गई है। नेक्स्ट है which one of the following is not a member of ASEAN. बताइए एशियन की जो मेंबर कंट्री इसमें नहीं है वो क्या है? Cambodia, Laos, Singapore, South Korea. देखिए इसकी जो मेंबर कंट्री की बात करें वो नहीं है तो वो है साउथ कोरिया, ये इसकी मेंबर कंट्री नहीं है। अब हमें नेक्स्ट क्वेश्चन में बताना है जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसको हम यूएनओ भी बोलते हैं, उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? English, French, Russian, English, French, German और Russian, English, French, Russian, German, Russia, Chinese and Hindi, या फिर English, French, Chinese, Russian, Arabic और स्पेनिश। बताइए। देखिए इसकी लैंग्वेज में हिंदी है, ये कट गया। इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन ये कम कम दे रखे हैं। इनकी जो लैंग्वेज है वो है English, French, Chinese, Russian, Arabic और स्पेनिश। ठीक है, हिंदी इसमें इंक्लूड नहीं है। Amnesty International is a human right group, UN agency to flight sorry fight global terrorism, refugee camp in Croatia, wing of the World Bank. बताइए।
एमनेस्टी इंटरनेशनल क्या है? ये ह्यूमन राइट्स ग्रुप है जो ह्यूमन के राइट्स के बारे में ये लोग बात करते हैं, ठीक है। What is the name of the first Indian research station in the Arctic? Himadri, Maitri, Bharati, Dakshin Gangotri, बताइए। देखिए आर्कटिक कैसा है? बहुत ही ठंडा इलाका है और इसीलिए इसके नाम से जोड़ता हुआ यहाँ पर ये नाम रखा था इसका हिमाद्री, ठीक है। हिमाद्री क्या है? ये भी एक बर्फीला इलाका है। तो इसका जो फर्स्ट इंडियन स्टेशन की बात करें आर्कटिक में तो वो था यहाँ पर, इसका नाम रखा गया था हिमाद्री, ठीक है। नेक्स्ट देखिए परमानेंट हेडक्वार्टर आपको बताना है सार्क का, सार्क सेक्रेटरीट, बताइए। काठमांडू है, ढाका है, न्यू दिल्ली है या फिर इस्लामाबाद है। परमानेंट हेडक्वार्टर कहाँ है सार्क सेक्रेटरीट का? काठमांडू में, ठीक है। Where is the college of defence management located? Dehradun, Wellington, Pune, Hyderabad. कहाँ है डिफेंस मैनेजमेंट कॉलेज? हैदराबाद में। नेक्स्ट देखिए, who served as Indian India's first ambassador to the Soviet Union? V K Krishna Menon, Vijayalakshmi Pandit, K M Panikkar या फिर के आर नारायण। क्या हो जाएगा आंसर इसका? बी हो जाएगा, विजयलक्ष्मी पंडित। नेक्स्ट है the Pulitzer Prize is associated with which one of the following? Environmental protection, Olympics game, journalism या फिर सिविल एविएशन। किससे रिलेटेड है ये प्राइस? ये हमारा जर्नलिज्म से रिलेटेड है। नेक्स्ट है Ustad Bismillah Khan was an exponent of, यानी किसमें वो निपुण थे या हम कह सकते हैं वो कौन सा शहनाई, आंसर मैंने खुद बता दिया। देखिए यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा बी शहनाई, ठीक है। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान शहनाई बजाते थे और ये शहनाई के लिए बहुत फेमस थे और ये वाला क्वेश्चन बार बार रिपीट करते हैं ये लोग, ठीक है। नेक्स्ट है Pandit Shiv Kumar Sharma is well known as an exponent of, अब ये मैं नहीं बताऊँगी, संतूर, सितार, तबला या वायलिन, बताइए।
पंडित शिव कुमार शर्मा जी के किस लिए फेमस थे? ये थे संतूर के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है Larry Page and Sergey Brin are well known as creators of Bluetooth device, founders of Google, stem cell researchers या फिर साइंटिस्ट ऑफ ह्यूमन जीनोम। बताइए। बी हो जाएगा फाउंडर्स ऑफ गूगल। नेक्स्ट है which one of the following is not a part of Hindustani music? Dhrupad, khayal, Kirti, Dadra. क्या हो जाएगा? कृति, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following forms of dance is Shobha Narayan known for? Shobha Narayan जो थी वो किस फॉर्म के लिए फेमस थी, डांस के किस फॉर्म के लिए? कथक, भरतनाट्यम, ओडिसी या फिर कथकली? बताइए किस लिए फेमस थी ये? ये फेमस थी कथक के लिए। ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट है who of the following is the author of the book Imagining India, India ideas for the new century? Aravind Adiga, M J Akbar, Nandan Nilekani, Shashi Tharoor. बताइए क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा option number C, Nandan Nilekani, ठीक है। नेक्स्ट है the longest serving governor of the RBI is, बताइए कौन से हैं इनमें? Benegal Rama Rao, Y V Reddy, D Subba Rao या फिर मनमोहन सिंह। लॉन्गेस्ट की बात की गई है, वो है हमारे बेनेगल रामा राव, ठीक है। ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं who among the following was a weaver by profession? Kabir, Ramdas, Ravidas, Tukaram. क्या होगा right answer? A, Kabir. Next है who of the following invented movie projector? Alexander Graham Bell, Benjamin Franklin, J L Baird या फिर थॉमस एडिसन। किसने इन्वेंट किया था प्रोजेक्टर को? बताइए।
सी इसका राइट आंसर होगा जेएल बेयर्ड। ठीक है, नेक्स्ट है who among the following who among the following who was the earliest visitor to India? Alberuni, Fahien, Hiuen Tsang या फिर मैगस्थनीज। क्या होगा? डी हो जाएगा यहाँ पे आंसर, मैगस्थनीज। नेक्स्ट है how is Leila Seth known as? First women chairperson of the Union Public Service Commission, first women election commissioner of India, third है first women chief justice of a high court in India, fourth है हमारा first women governor of a state in India. बताइए क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, first women chief justice of a high court in India. Next है which one of the following is the oldest grand slam of the world? Wimbledon, French Open, Australian Open, US Open. क्या होगा आंसर? ए, विंबलडन। ठीक है, सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है वर्ल्ड का। ये थे हमारे क्वेश्चन आज के। रिमेनिंग क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। इसमें से किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट है प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के शेयर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो ज़रूर बताएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।